दोस्तों, अपने रोज़मर्रा के खाने पीने में हम जितनी भी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा अनहेल्दी चीज़ अगर आप कोई मुझसे पूछें तो वो है sugar, वाइट sugar यानी रिफाइंड sugar. अक्सर मैं लोगों को ये सलाह देता हूँ कि उन्हें अपनी डाइट से, अपनी लाइफ से इस रिफाइंड sugar को पूरी तरह निकाल देना चाहिए, इसको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन जब भी मैं ये सलाह लोगों को देता हूँ तो सबसे पहला क्वेश्चन जो उसके बदले में मुझे मिलता है वो ये कि क्या हम वाइट sugar की जगह गुड़ यानी jaggery को इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि क्या आप रिफाइंड sugar की जगह गुड़ ले सकते हैं और अगर इसकी जगह आप गुड़ लेते हैं तो क्या ये रिफाइंड sugar से कुछ बेहतर है या नहीं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इन सभी पहलुओं के बारे में डिटेल में आपसे बात करते हैं। दोस्तों, गुड़ जो है ये एक नेचुरल अल्टरनेटिव है रिफाइंड sugar का। गुड़ के अंदर आयरन पाया जाता है, पोटेशियम पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, विटामिन सी पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, विटामिन बी वन पाया जाता है और विटामिन बी सिक्स पाया जाता है। अगर इसको आप कंपेयर करें वाइट sugar से यानी रिफाइंड sugar से, तो रिफाइंड sugar जो होती है वो एम्प्टी कैलोरी होती है, यानी उसके अंदर इनमें से कोई भी ना तो विटामिन होता है, ना प्रोटीन होता है, ना आयरन होता है, कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ कैलोरीज होती हैं। तो इस मामले में कहीं ना कहीं गुड़ काफ़ी बेटर है sugar से। इसके साथ साथ जो गुड़ होता है इसके अंदर बहुत सारे फिनोलिक कंपाउंड्स भी पाए जाते हैं और ये फिनोलिक कंपाउंड्स जो होते हैं ये हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने का काम करते हैं और हमारी इम्यूनिटी को एनहांस करने का काम करते हैं। गुड़ जो होता है ये हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है और बॉडी से बहुत सारे टॉक्सिन्स जो होते हैं उनको भी एलिमिनेट करने का काम करता है। तो ओवरऑल अगर हम कंपेयर करें इसको sugar के साथ तो गुड़ से हमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं जो कि sugar में हमको नहीं मिलते हैं। तो ये तो बात हो गई कि गुड़ से हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिल रहे हैं और डेफिनेटली ये sugar से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। अब बात कर लेते हैं कि क्या आप वाकई में sugar को रिप्लेस करके गुड़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या sugar की जगह अगर हम गुड़ इस्तेमाल करेंगे तो उसका कुछ एक्सटर्नल एडिशनल benefit भी है apart from these nutritional benefits. तो चलिए इसके बारे में अब आपसे बात कर लेते हैं। दोस्तों, क्या आपको sugar रिप्लेस करनी चाहिए गुड़ से या नहीं, इस बात का जवाब ढूंढने के लिए हमें पहले ज़रूरत है ये समझने की कि गुड़ और चीनी के अंदर क्या डिफरेंसेस हैं या क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। देखिए, सबसे पहली बात करते हैं न्यूट्रिशनल डिफरेंसेस की, यानी दोनों में न्यूट्रिशनली क्या डिफरेंस है। जैसा कि मैंने आपको बताया, गुड़ के अंदर कुछ न्यूट्रिशनल चीज़ें होती हैं, कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि आपको मिलते हैं।
वहीं sugar जो होती है वो एम्प्टी कैलोरीज होती है, यानी उसके अंदर कोई भी न्यूट्रिशनल वैल्यू आपको नहीं मिलती है, सिर्फ कैलोरीज ही कैलोरीज मिलती हैं। तो ये एक पहला डिफरेंस है। लेकिन इस डिफरेंस में भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं और वो कॉम्प्लिकेशन ये है कि गुड़ के अंदर आपको जो न्यूट्रिशनल वैल्यू मिल रही है वो बहुत ही कम है। यानी गुड़ के अंदर आपको जो विटामिन्स या आयरन या कैल्शियम या जो भी चीज़ें मिल रही हैं वो बहुत कम क्वांटिटी में होती हैं। इसलिए अगर आप जब गुड़ को इस्तेमाल करते हैं एक चम्मच या दो चम्मच, तो उससे आपको नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन मिलता है। इसलिए ये कहना कि आप सिर्फ इसलिए sugar को रिप्लेस कर रहे हैं गुड़ से कि उसमें आपको न्यूट्रिशन एक्स्ट्रा मिल रहा है, नो डाउट मिल रहा है, लेकिन वो इतना सफिशिएंट नहीं है जो आपको गुड़ को यूज़ करने के लिए मतलब, अ, प्रेरित करे, उतना ज़्यादा सफिशिएंट अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन नहीं है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जब आप कंपेयर करते हैं दोनों की कैलोरीज को, तो sugar के अंदर और गुड़ के अंदर करीब करीब सेम अमाउंट ऑफ कैलोरीज होती हैं। यानी एक चम्मच sugar के अंदर आपको जितनी कैलोरीज मिलेंगी, करीब करीब उतनी ही कैलोरीज आपको एक चम्मच पिसे हुए गुड़ की शक्कर में मिलेंगी। तो क्योंकि सेम अमाउंट ऑफ कैलोरीज हैं तो उसमें कैलोरी वाइज भी आपको कोई ऐसा benefit नहीं है गुड़ को इस्तेमाल करने का। अब यहाँ पर भी एक और पेंच है और वो पेंच ये है कि गुड़ के अंदर जो है वो मिठास कुछ कम होती है इन कंपैरिजन टू sugar. तो अगर आप फॉर एग्जांपल चाय के अंदर एक चम्मच sugar लेते हैं, उसके आप आदी हैं, उतनी मिठास आपको पसंद है, तो उस मिठास को हासिल करने के लिए आपको गुड़ करीब दो से तीन चम्मच डालना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं अननोइंगली आप ज़्यादा कैलोरीज लेंगे गुड़ के केस में बजाय sugar के केस में, क्योंकि उसमें आपको एक चम्मच डालनी पड़ रही है और इसमें आपको दो या तीन चम्मच डालनी पड़ रही है। तो मेरा कहना यह है कि अगर आपको गुड़ इसलिए इस्तेमाल करना है कि इससे आपका मोटापा नहीं बढ़ेगा या इससे आपको कैलोरीज कम मिलेंगी या इससे आपको कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू मिलेगी, तो ऐसा नहीं है। न्यूट्रिशनल वैल्यू आपको नो डाउट मिल रही है, लेकिन वो बहुत कम क्वांटिटी में मिल रही है। ये इतनी सफिशिएंट नहीं है जो जिसके लिए मैं आपको रिकमेंड कर दूं कि आप गुड़ लेना शुरू कर दीजिए। नहीं करिए। अगर आप कोशिश करिए कि sugar अगर आप क्विट करना चाहते हैं तो उसकी जगह आप कोई ऐसा लो कैलोरी स्वीटनर लीजिए जैसे कि स्टीविया है, जिसमें आपको कैलोरीज वगैरह बिल्कुल नहीं मिले, तब तो आपको benefit है। अदरवाइज़ अगर आप गुड़ इस शौक में ले रहे हैं या ये सोच के ले रहे हैं कि आपको उससे मोटापा नहीं होगा या कुछ और ऐसी benefit मिल जाएगा, तो वो मेरे हिसाब से आपको नहीं मिलेगा। एक अच्छी चीज़ जो गुड़ में आपको मिलती है वो ये कि गुड़ के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म के होते हैं, यानी वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, लॉन्ग चेन कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं। और ये लॉन्ग चेन कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं ये डाइजेस्ट होने में टाइम लेते हैं। ये क्योंकि रिफाइंड नहीं होती फॉर्म, तो ये एकदम से पेट में हमारे डाइजेस्ट होके एकदम से ब्लड के अंदर नहीं मिल जाते हैं, थोड़ा टाइम लेते हैं डाइजेस्ट होने में भी और ब्लड के अंदर जाने में भी। तो उससे आपको क्या benefit मिलता है कि आपका जो ब्लड sugar है वो अचानक से स्पाइक नहीं होता है।
फॉर एग्जाम्पल अगर आप चीनी लेंगे तो उसे खाते ही आपका ब्लड शुगर एकदम से स्पाइक होता है, फिर एकदम से इंसुलिन आती है और फिर वो ब्लड शुगर एकदम से लो हो जाता है, जो कि बहुत बुरी चीज़ है आपके लिए। इससे आपके अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंस पैदा हो जाता है। अब चूंकि जो गुड़ है इसके अंदर कॉम्प्लेक्स टाइप के कार्बोहाइड्रेट्स हैं, ये ज़्यादा टाइम ले रहे हैं डाइजेस्ट होने में, ज़्यादा टाइम ले रहे हैं ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब होने में, धीरे धीरे एब्जॉर्ब हो रहे हैं, तो उससे क्या होता है आपकी ब्लड शुगर एकदम से हाई नहीं होती है और उसकी वजह से आपका जो इंसुलिन लेवल है वो भी मेंटेन रहता है और आपको आने वाले टाइम में जो डायबिटीज़ है उसके होने का ख़तरा थोड़ा कम हो जाता है। तो ये एक benefit डेफिनेटली आपको मिलता है गुड़ को इस्तेमाल करने से, क्योंकि वो अनरिफाइंड फॉर्म है। Otherwise apart from that I don't think there is any benefit of using gud instead of sugar. तो दोस्तों अगर आपके मन में भी ये क्वेश्चन था, ये शंका थी कि आपको गुड़ इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या आप ऑलरेडी अगर गुड़ इस्तेमाल कर रहे हैं शुगर की जगह और आप ये सोच रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिल रहे हैं उससे, तो I am sure कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी ज़रूर मिल गई होगी। और इस वीडियो को देखने के बाद, इसे समझने के बाद आप जो है गुड़ अगर इस्तेमाल करते भी हैं तो उसको काफ़ी मॉडरेशन में इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि कैलोरीज उसमें आपको काफ़ी मिल रही हैं। तो आप अपने टेस्ट के बजाय नहीं बल्कि क्वांटिटी के हिसाब से गुड़ को इस्तेमाल करेंगे, तभी आपको उसका कुछ बेनिफिट्स मिल सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आज आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक बड़ा सा लाइक ज़रूर दीजिए। चीनी के बारे में एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है जिसमें मैंने आपको बताया था कि चीनी को छोड़ने से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। अगर उसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आई बटन में ऊपर लिंक आ रहा है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उस वीडियो का लिंक आपके लिए छोड़ दूंगा, तो उसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा कि चीनी छोड़ने से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं, आपकी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप आगे भी इस सफ़र में हमारे साथ बने रहेंगे और हमारी वीडियोस को लाइक करते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे और हमारे चैनल पर सब्सक्राइब भी रहेंगे। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy hamesha.